Best laptop for all categories के लिए। तो यार इन 2021 में अगर आप सभी कैटेगरीज के अकॉर्डिंग काम करना चाहते हो, ये वीडियो मैं स्पेशली आपके लिए कर रहा हूँ। एंड अगर आपका बजट बहुत कम है ना, आपके लिए भी ये वीडियो बहुत ज़्यादा तगड़ी होने वाली है। स्टार्ट करेंगे 35,000 से एंड यार 45,000 के बजट तक हम जाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं, बात करते हैं नंबर 5 की। नंबर 5 की बात करूँ, नंबर 5 पर यार मैंने रखा है HP 14 को। अगर इस laptop की बात करूँ, सबसे पहले यार मुझे बहुत ऐसे बंदे मैसेज करते हैं जिनको HP का ही laptop चाहिए होता है या जिनको डेल का ही laptop चाहिए होता है। अगर आप भी उनमें से आते हो भाई, अगर आपको भी डेल का laptop चाहिए या HP का ही laptop चाहिए, आपके लिए बहुत तगड़ा laptop होने वाला है। बात करते हैं इसके स्पेसिफिकेशन की, तो सबसे पहले ये दो कलर्स में देखने को मिलता है, silver colour and black colour में। ब्लैक कलर में ज़्यादा सूट करता है। एंड आपको डिस्प्ले क्वालिटी की बात करूँ, आपको 60 रिफ्रेश रेट के साथ इसकी डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जो कि एवरेज है। आप इतना भी एक्सपेक्ट नहीं कर सकते 40,000 के बजट में कि आपको डिस्प्ले क्वालिटी बहुत तगड़ी मिलेगी। उसके बाद हम बात करें, इसमें आपको i3 देखने को मिलेगा, 10th generation के साथ भी देखने को मिल जाएगा, 11th generation के साथ भी देखने को मिल जाता है। तो आप देख लेना, अगर आपने 10th generation की ओर जाना है उसका प्राइस थोड़ा सा कम देखने को मिलेगा, अगर आपने 11th generation की ओर जाना है उसका प्राइस थोड़ा सा इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है। स्टोरेज की बात करूँ, आपको 8 GB RAM मिल जाती है, अपग्रेड आप 16 GB तक कर सकते हो, प्लस आपको 256 GB SSD देखने को मिल जाती है, जो कि प्लस पॉइंट आ जाता है। ग्राफिक कार्ड की बात करूँ, आपको इंटीग्रेटेड ग्राफिक कार्ड मिल जाता है। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करूँ, आपको विंडो 10 मिल जाती है, प्लस आपको MS office मिल जाता है 2019 वर्जन। बैटरी की बात करूँ, आपको 7 आवर्स का बैटरी बैकअप प्रोवाइड कर देता है। प्राइस की बात करूँ 40,500 के बजट में HP 14 देखने को मिल जाएगा। तो यार मेन स्पेसिफिकेशन मैंने आपको बता दिया HP 14 के। तो प्लस मैं आपको कह देना चाहता हूँ, अगर आपको बाइंग लिंक चाहिए मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं। मैंने और भी आपको जो laptop है वो बहुत सजेस्ट किए हैं, तो वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स को एक बार आप चेकआउट कर लेना, आपके लिए प्लस पॉइंट होने वाला है। अभी आगे बात करते हैं नंबर 4 की। नंबर 4 की बात करूँ, नंबर 4 पर यार मैंने रखी है MI notebook 14 को। अगर इस laptop की बात करूँ, सबसे पहले यार ये 2020 में बहुत बिकी है, बहुत लोगों ने पसंद किया, because इसकी बिल्ड क्वालिटी, इसकी डिस्प्ले की क्वालिटी, उसके बाद इसका touch pad and track pad भी बहुत ज़्यादा सही है। भाई अगर आप डाटा एंट्रीज करते हो, जहाँ आपका कोई ऑफिस के रिलेटेड काम ऐसा है कि आपको ज़्यादा ही लोडेड फाइल पे काम करना पड़ता है, ज़्यादा ही टाइपिंग करनी पड़ती है, आपके लिए ये laptop परफेक्ट डील हो सकता है। प्लस इसके स्पेसिफिकेशन बहुत लोडेड है, मैं आपको स्पेसिफिकेशन बता देता हूँ, आपको पता चल जाएगा। तो MI notebook 14 के स्पेसिफिकेशन की बात करूँ, डिस्प्ले से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। आपको 14 इंच फुल HD plus display मिल जाती है, जो कि एंटी ग्लेयर डिस्प्ले है। प्रोसेसर की बात करूँ, इसमें आपको i5 10th generation के साथ मिलता है। स्टोरेज की बात करूँ, आपको 8 GB RAM मिल जाती है, प्लस आपको 512 GB SSD देखने को मिल जाती है। ग्राफिक कार्ड की बात करूँ, इसमें आपको इंटेल UHD graphic भी मिल जाता है, इसमें आपको MX 350 2 GB के साथ भी देखने को मिल जाता है, लेकिन उसका प्राइस जो है वो इंक्रीज हो जाएगा, उसका प्राइस आपको 47,000 के बजट में देखने को मिलेगा। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करूँ, विंडो 10 मिल जाती है। बैटरी की बात करूँ, आपको 10 आवर्स का बैटरी बैकअप प्रोवाइड कर देता है, प्लस आपको 65 वॉट का फास्ट चार्जर मिल जाता है। प्राइस की बात करूँ, इसका प्राइस आपको 41,000 के बजट में MI notebook 14 देखने को मिल जाएगी। तो यार मेन स्पेसिफिकेशन मैंने आपको बता दिए MI notebook 14 के। अभी मैं इसके प्लस पॉइंट की भी बात करता हूँ, अभी मैं इसके माइनस पॉइंट की भी बात करने लगा हूँ। तो प्लस पॉइंट की सबसे पहले बात करते हैं। सबसे पहले इसका जो बैटरी बैकअप है आपको वो बहुत तगड़ा मिल जाता है। आपको 10 आवर्स का बैटरी बैकअप प्रोवाइड कर देता है ये laptop, जो कि किसी और laptop में आपको नहीं देखने को मिलेगा। प्लस इसकी डिस्प्ले क्वालिटी भी बहुत तगड़ी मिल जाती है एज कंपेरिजन किया जाए मैं जो भी आपको laptop बता रहा हूँ। उसके बाद हम इसके माइनस पॉइंट की अभी बात करते हैं। माइनस पॉइंट इसका ये देखने को मिलता है कि आपको 8 GB RAM तो मिल जाती है, लेकिन आपको अपग्रेड करने का ऑप्शन नहीं मिलता, 12 GB तक भी नहीं मिलता। सो that's why इसको मैंने नंबर 4 पर रखा और कोई भी रीज़न नहीं है। अगर इसका जो रैम है एक्सपेंडेबल करने का ऑप्शन मिलता तो यार मैं इसको नंबर 1 पर या नंबर 2 पर ही रखने वाला था, because laptop पूरा लोडेड है। अभी आगे बात करते हैं नंबर 3 की। नंबर 3 की बात करूँ, नंबर 3 पर यार मैंने रखा है Lenovo IdeaPad Slim 3i को। अगर इस laptop की बात करूँ सबसे पहले भाई अगर आपका बजट कम है आपके लिए बहुत सही होने वाला है। आपको 37,000 के बजट में ये laptop देखने को मिल जाता है। सो that's why मैंने इसको नंबर 3 पर रखा, because budget बहुत सही है, उसके साथ साथ स्पेसिफिकेशन बहुत तगड़े मिल जाते हैं। प्लस इसके साथ आपको Lenovo bag भी देखने को मिल जाता है, जो कि laptop बैग है। अगर उसमें उसके मैं बजट रेंज की बात करूँ वो आपको 2000 के बजट में देखने को मिलता है। तो यार laptop का प्राइस हो जाता है 35,000। प्लस भाई अगर आप SBI या HDFC card use कर लेते हो आपको 5% या 10% ऑफ भी देखने को मिल जाता है। तो यार laptop का प्राइस और भी कम हो सकता है, ये आप पर है, आप ऑफर को लेते हो कि नहीं लेते, ठीक है। अगर आप ऑफर को ले लेते हो आपको 5% जो है मतलब 5000 का डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा, जो कि आपके लिए सच में प्लस पॉइंट आ जाता है। अभी बात करते हैं इसके मेन स्पेसिफिकेशन की। मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें आपको क्या देखने को मिलेगा क्या नहीं देखने को मिलता है। तो स्पेसिफिकेशन की बात करूँ, सबसे पहले डिस्प्ले की बात करते हैं तो आपको 15.6 इंच फुल HD display मिल जाती है, जो कि 16 रिफ्रेश रेट के साथ आती है। तो यार मैं जितने भी आपको laptop बताऊंगा सभी में आपको 16 रिफ्रेश रेट ही देखने को मिलेगी। प्रोसेसर की बात करूँ i3 देखने को मिलेगा। आप 10th generation की और भी जा सकते हो, आपको 11th generation की और भी जा सकते हो। आप देख लेना जो भी आपको प्रोसेसर चाहिए आप जा सकते हो, लेकिन 11th generation latest processor है, अगर आप उसके और चल जाते हो आपके लिए ही गुड डील होने वाली है। स्टोरेज की बात करूँ आपको 8 GB RAM मिल जाती है, प्लस आपको अपग्रेड कर सकते हो 12 GB तक, प्लस आपको 256 GB SSD देखने को मिलेगी। ग्राफिक कार्ड की बात करूँ आपको इंटीग्रेटेड ग्राफिक कार्ड मिल जाता है। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करूँ विंडो 10 मिल जाती है, प्लस आपको MS office देखने को मिलेगा 2019 वर्जन। बैटरी की बात करूँ आपको 7 आवर्स का बैटरी बैकअप प्रोवाइड कर देता है। प्राइस की बात करूँ मैंने आपको पहले भी बता दिया कि आपको 37,000 के बजट में Lenovo IdeaPad Slim 3i देखने को मिल जाएगा। तो भाई मेन स्पेसिफिकेशन मैंने आपको बता दिया Lenovo laptop के। तो यार अगर आपका बजट कम है, कम प्राइस रेंज में आप एक अच्छा laptop लेना चाहते हो, आप सभी के लिए परफेक्ट डील हो सकता है Lenovo IdeaPad Slim 3i। Plus मैंने जो लिंक है वो प्रोवाइड किया हुआ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएगा, उसको चेकआउट कर लेना अगर आप इस laptop की ओर जाना चाहते हो, बहुत गुड डील हो जाएगी आपके लिए।
आगे बात करते हैं नंबर 2। नंबर 2 की बात करूँ, नंबर 2 पे यार मैंने रखी है Asus VivoBook Ultra 15 को। अगर इस laptop की बात करूँ, सबसे पहले इसके कलर वगैरह बहुत प्यारे हैं, प्लस यार स्लिम एंड स्टाइलिश डिज़ाइन आपको देखने को मिल जाता है। आपको डिज़ाइन लुक वगैरह बहुत प्यारी लगने वाली है, प्लस भाई इसके स्पेसिफिकेशन भी बहुत तगड़े हैं। इसके प्राइस रेंज की बात करूँ, आपको 41,000 के बजट में ये laptop देखने को मिल जाता है। मैं आपको दिल से रिकमेंड करना चाहता हूँ अगर आपने अभी तक नहीं चेकआउट किया था Asus VivoBook Ultra 15 को, एक बार आप इसको चेकआउट जरूर करना। एंड ये 2020 मॉडल है तो आप देख लेना, लिंक मैंने प्रोवाइड किया हुआ है, चेकआउट कर सकते हो। डिस्प्ले की बात करूं, आपको 15.6 इंच फुल HD plus display मिल जाती है जो कि 16 रिफ्रेश रेट के साथ आती है। प्रोसेसर की बात करूं, आपको i3 11th generation के साथ मिलेगा। स्टोरेज की बात करूं, 8 GB RAM मिल जाती है, अपग्रेड आप कर सकते हो 16 GB तक, प्लस आपको 256 GB SSD देखने को मिल जाती है। ग्राफिक कार्ड की बात करूँ, आप इंटीग्रेटेड ग्राफिक कार्ड मिल जाता है। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करूँ, विंडो 10 मिल जाती है, प्लस आपको MS office भी मिल जाएगा 2019 वर्जन। बैटरी की बात करूँ, आपको 6 to 7 hours का बैटरी बैकअप प्रोवाइड कर देता है। प्राइस की बात करूँ, इसका प्राइस भी आपको 41,000 के बजट में Asus VivoBook Ultra 15 देखने को मिल जाएगी। तो यार मेन स्पेसिफिकेशन मैंने आपको बता दिया है Asus VivoBook Ultra 15 के भी laptop बहुत ज़्यादा सही है। अभी आगे बात करते हैं नंबर 1 की। नंबर 1 पर यार मैंने रखी है Acer Aspire 5 को। अगर इस laptop की बात करूँ, सबसे पहले भी अगर आपका बजट थोड़ा सा भी इंक्रीज हो जाता है तो भाई मैं आपको रिकमेंड करना चाहता हूँ, आपके लिए बहुत तगड़ी laptop जो है वो होने वाली है। आपको 45,000 के बजट में स्पेसिफिकेशन के अकॉर्डिंग पूरी लोडेड मिल जाती है। तो भाई अगर आपने वीडियो एडिटिंग करनी है, उसके बाद अगर आप नॉर्मल सेटिंग पे गेमिंग करना चाहते हो, कोई हैवी सॉफ्टवेयर यूज़ करना चाहते हो, अगर आप ग्राफिक डिजाइनिंग करना चाहते हो, प्रोग्रामिंग करना चाहते हो, कोडिंग करना चाहते हो, एंड इन 2021 में आप बजट फ्रेंडली जो है वो laptop लेना चाहते हो, तो आपके लिए बहुत गुड डील हो जाएगी। मैं आपको कहना चाहता हूँ भाई अगर आप एक्स्ट्रा पे कर सकते हो तो थोड़ा सा कर लेना, because आपको स्पेसिफिकेशन बहुत तगड़े मिल जाते हैं। अभी बात करते हैं इसके मेन स्पेसिफिकेशन की। तो डिस्प्ले की बातों को 14 inch full HD plus display मिल जाती है जो कि IPS panel display. Processor की बातों को i5 10th generation के साथ मिलता है। स्टोरेज की बातों को 8 GB RAM मिल जाती है, एक्सपेंडेबल आप कर सकते हो, प्लस आपको 512 GB SSD देखने को मिल जाती है। ग्राफिक कार्ड की बात करूँ, आपको Nvidia GeForce MX 350 देखने को मिल जाता है जो कि 2 GB के साथ आता है। ऑपरेटिंग सिस्टम की बातों को विंडो 10 मिल जाती है। बैटरी की बात करूँ, आपको 8 आवर्स का बैटरी लाइफ प्रोवाइड कर देता है। प्राइस की बातों को 45,000 के बजट में ये स्पेसिफिकेशन के साथ Acer Aspire 5 देखने को मिल जाएगा। तो यार मेन स्पेसिफिकेशन मैंने आपको बता दिया, प्लस मैं आपको फिर से रिपीट कर देना चाहता हूँ भाई सभी के लिंक मैंने प्रोवाइड किए हुए हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएंगे। अभी बात करते हैं, अगर आपका बजट 45,000 हो जाता है इस बजट रेंज में, Acer Aspire आपके लिए बेस्ट डील हो सकता है। अगर आपका बजट 41,000 है, उसके ऊपर भी नहीं जा सकता, उसके नीचे भी आप नहीं जाना चाहते, तो Asus VivoBook Ultra 15 आपके लिए गुड डील हो सकता है। एंड अगर आपका बजट यार 40,000 से कम है तो ज़्यादा पैसे खर्चने की ज़रूरत नहीं है। Lenovo IdeaPad Slim 3i जो है वो आपके लिए परफेक्ट डील हो सकता है। अगर आपने कोई हैवी सॉफ्टवेयर यूज़ करना, ऑफिस के वर्क के रिलेटेड चाहिए, स्टूडेंट हो, पढ़ते हो, पढ़ाते हो, कुछ भी करना चाहते हो, आप नॉर्मली कर सकते हो। लेकिन मैं आपको गेमिंग नहीं कह रहा, जो ग्राफिक कार्ड आपको इतना तगड़ा नहीं मिलता एंड प्रोसेसर इतना भी आपको तगड़ा नहीं मिलता। मतलब आपको i5 चाहिए अगर आपने गेमिंग करना है, अगर 2 GB graphic card तो यार मिनिमम होना ही चाहिए ना। सो that's why मैं आपको नहीं कह रहा, आप कर सकते हो, मैं ऐसे नहीं कह रहा कि आप नहीं कर सकते, लेकिन उसकी जो रैम है उसको अपग्रेड कर लेना, जो कि आपका एक्सपीरियंस ज़्यादा सही हो जाएगा। तो यार अभी मेरी वीडियो यहीं पर हो जाती है ख़त्म। तो यार अगर आप मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी, वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट कर देना, शेयर कर देना, दोस्तों को भेज देना, दोस्तों के भी दोस्तों को भेज देना। सॉरी यार मैं थोड़ा सा पहले भूल रहा था because यार मैं रात के 2 बज गए हैं वीडियो कर रहा हूँ, तो नींद भी आ रही है, तो सो that's why ऐसा हो जाता है, तो उस चीज़ को इग्नोर कर देना। तो अभी मिलते हैं यार नेक्स्ट वीडियो में नई वीडियो के साथ। Thank you bro.